दोस्तों आप सभी का Onlytopstudy चैनल पर स्वागत है। आज की वीडियो में हम कवर करने वाले हैं Current Affairs 2023 के दोस्तों फर्स्ट वीक के सारे Current Affairs. इस वीडियो में टॉप 50 क्वेश्चन मैंने कवर किए हैं। देखिए मैं आपको वीकली, मंथली, 6 मंथ के और ईयरली सारे Current Affairs कवर कराता हूं। अगर आप लोगों ने स्टार्ट नहीं किया था दोस्तों 2022 में तो आप 2023 में स्टार्ट कर सकते हैं और ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको इस वीडियो में मिलेंगे। तो पूरी वीडियो को देखने के बाद में PDF कहाँ से मिलेगी वो मैं, मैं आपको इसी वीडियो में बता दूंगा, तो पूरी वीडियो को एंड तक देखना। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे सामाजिक उपलब्धि के लिए रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? अगर आ-, आपको आंसर पता है दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में आप लोग बता सकते हैं। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा एस के रॉय, यानी कि संजय के रॉय इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, सी राइट आंसर। दूसरा क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस मंत्रालय ने खान पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए 8 इको पार्क का निर्माण किया? दोस्तों दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कोयला मंत्रालय ने, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन आता है, हाल ही में पहली, अ, गोरी अम्मा पुरस्कार किसे प्रदान किया जाएगा? तो पहला गोरी अम्मा पुरस्कार दोस्तों किसे प्रदान किया जाएगा? तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही है डॉक्टर एलिडा गवेरे का, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा। आप इनको यहां पर देख सकते हैं। हर एक क्वेश्चन में दोस्तों आपको इमेज भी देखने को मिलने वाली है, ठीक है, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में भारतीय सेना ने कहां पहली बार three D printed house dwelling unit का उद्घाटन किया है? तो क्वेश्चन नंबर 4 का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? बिल्कुल सही है, गुजरात में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन आता है, हाल ही में भारतीय वायुसेना ने सुखोई प्लेन से किस मिसाइल का सफल परीक्षण किया? Very very important question cover करा रहा हूं और इसको जरूर मार्क कर लेना दोस्तों। पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी ब्रह्मोस मिसाइल का, तो राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। देखिए 6000 क्वेश्चन आंसर्स की हमारी एक PDF है दोस्तों, जिसको आप परचेज कर सकते हैं मात्र 150 रुपीज़ में दोस्तों। तो इस PDF में आपको क्या-क्या मिलता है? इसमें आपको complete history, geography, polity, economics, science, अ, में आपको physics, chemistry, biology, current affair complete मिल जाता है, Computer पूरा कंप्लीट मिल जाता है। और, अ, इसको आप कैसे परचेज करेंगे, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, हमारी वेबसाइट या हमारे व्हाट्सअप नंबर से मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन रखना। और देखिए इसके साथ में एक Static GK की भी PDF आपको मैं फ्री में दूंगा अगर आप हमसे व्हाट्सअप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर लेते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किसने रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यानी कि आरवीएम का प्रस्ताव दिया?
दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ये दिया है चुनाव आयोग ने, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने। देखिए आरवीएम दोस्तों वो मशीन है जो कि आप दूसरे स्टेट में बैठ के भी वोटिंग कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में महाराष्ट्र सरकार सलाहकार परिषद के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, एन चंद्रशेखरन, यानी कि right answer is option A. Very very important question है दोस्तों, ठीक है, याद करते हुए चलना। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस आईपीएस अधिकारी ने नोएडा में यूपी की पहली महिला पुलिस आयुक्त का पद संभाला है? Very very important question mark करना इसको भी। और आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल लक्ष्मी सिंह जी, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। और सेशन अच्छा लग रहा है मेरे प्यारे दोस्तों तो प्लीज़ लाइक कर देना, काफ़ी मेहनत हम आप लोगों के लिए करते रहते हैं, बस आपका एक मोटिवेशन, एक वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बहुत होता है। नौवां क्वेश्चन है, भारत का दूसरा सबसे लंबा केबल स्थित आठ लेन जुआरी ब्रिज कहाँ खुला दोस्तों, ये बताइए। नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों गोवा में। ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। अगला क्वेश्चन आता है, किस देश में भारत के पूर्व राजदूत विक्रम मिस्री को उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है? इमेज यहां पर देख सकते हैं आप इनकी। और दसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी चीन में, तो ये आपको याद रखना है। ग्यारहवां क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस देश के बुकर पुरस्कार विजेता उपन्यासकार केरी हेल्मे का निधन हो गया? तो ग्यारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ये दोस्तों न्यूजीलैंड से, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है हमारा, भारत में पहली अंडर वाटर मेट्रो सेवा दिसंबर 2023 में कहां पर शुरू की जाएगी? तो बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही दोस्तों, अगर आप लोगों ने यहाँ पे कोलकाता आंसर लगाया तो very good, right answer is B. अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप में मैग्नस कार्लसन को ने कौन सा पद, अ, पदक जीता है? ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। थर्टीन क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी स्वर्ण पदक। तो ये आपको याद रखना है दोस्तों, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में ब्रिटिश इंडियन आर्मी का नया मेमोरियल कहां बनाया जाएगा दोस्तों? फोर्टीन का राइट आंसर, तो राइट आंसर इज स्कॉटलैंड में, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, हाल ही में बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने किसे एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया है? दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट नियुक्तियां हैं ये, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना। तो फिफ्टीन का राइट आंसर रहेगा, बिल्कुल सही है, आ, सुंदर रमन राममूर्ति, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, यानी कि पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी रहेगा।
अगला क्वेश्चन आता है, किस शहर के रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन रखा गया? तो वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन रखा गया दोस्तों, सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए। तो राइट आंसर is C, Jhansi. तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, दानिश सिद्दीकी को मरणोपरांत किस शहर के प्रेस क्लब का रेड इंक पुरस्कार मिला दोस्तों? तो सेवनटीन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? मुंबई, ठीक है, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में विश्व शतरंज ब्लिट्स चैंपियनशिप में कोनेरू हम्पी ने कौन सा पदक जीता? दोस्तों अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा रजत पदक, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किसने सीमा सुरक्षा बल के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार संभाला है? दोस्तों उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सुजॉय लाल थाउसेन, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों बीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय जल और स्वच्छता संस्थान का उद्घाटन किस राज्य में किया दोस्तों? तो बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा पश्चिम बंगाल, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों इक्कीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में छठी एलीट राष्ट्रीय महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, निकेत जरीन ने, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा दोस्तों इक्कीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। बाईसवां क्वेश्चन है, हाल ही में 2022 के लिए एकलव्य पुरस्कार किसे प्रदान किया गया दोस्तों? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क करिए इस क्वेश्चन को भी, हंड्रेड परसेंट पूछे जाने वाला क्वेश्चन है ये एग्जाम में। राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन बाईसवें का सी हो जाएगा पंकज आडवाणी, ठीक है, आप इनको यहां पर देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस देश ने प्राइस कैप का इस्तेमाल करने वाले देशों पर तेल आपूर्ति पर रोक लगाई है? तो तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? रूस, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में कौन भारत के सेवेंटी एटवें ग्रैंड मास्टर बने हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बता दीजिए। तो अठहत्तरवें ग्रैंड मास्टर दोस्तों बन गए हैं, right answer is option A Kaustav Chatterjee, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा आता है पच्चीसवां, हाल ही में किसने यूरोपीय संघ की सामान्य मुद्रा यूरो को अपनाया और शेंगेन क्षेत्र में शामिल हुआ? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क करिए इस क्वेश्चन को भी। पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा क्रोएशिया ने, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों, ठीक है जी। छब्बीसवां क्वेश्चन, भारतीय वायुसेना की पश्चिमी कमान किसने संभाली? अच्छा, एक छोटा सा कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा दोस्तों, आपको सेशन कैसा लग रहा है। और हमारी सुबह के टाइम पे Current Affairs की वीडियो भी आती है जो रेगुलर आती है दोस्तों, तीन सौ पैंसठ दिन आती है वो, उसको भी देख ले करें, दस मिनट में सारी Current Affairs उसमें होती है।
उसको नहीं देखा तो जाके देखना, वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त है। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे दूंगा। छब्बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, एयर मार्शल पंकज मोहन जी ने। ठीक है, right answer is option A. सत्ताईसवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय ने प्रज्वाला चैलेंज लॉन्च किया है? सत्ताईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ग्रामीण विकास मंत्रालय। तो ये आपको याद रखना है। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, हाल ही में पशुओं के लिए भारत के पहले आईवीएफ मोबाइल यूनिट की शुरुआत किस राज्य में की गई है? तो अट्ठाईसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी गुजरात। तो यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 29 है, हाल ही में परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के अध्यक्ष कौन बने दोस्तों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नई नियुक्तियां जितनी भी होगी दोस्तों, वैसे तो मैंने एक वीडियो बनाई है दोस्तों अलग से नियुक्तियों पे, अगर आप लोगों ने नहीं देखी देख लेना। वैसे भी ये सारी वीडियो जो जितनी भी आएगी ना Current Affairs की, Topic Wise भी और वैसे भी, तो आप सारी वीडियो को देख लेना, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं करेंगे, एक भी क्वेश्चन। ठीक है, 29 का राइट आंसर बी हो जाएगा, दिनेश कुमार शुक्ला। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में आईसीसी महिला cricketer of the year award 2022 के लिए किस भारतीय खिलाड़ी को नामांकित किया गया? तो तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? स्मृति मंधाना, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में कौन सियाचिन में सक्रिय रूप से तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी बनी है? तो इकतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? Right answer is captain Shiva Chauhan. Very very important, mark करिए इस क्वेश्चन को, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मैं बोल रहा हूं इसमें से दोस्तों 50 क्वेश्चन है ना, मतलब 20 क्वेश्चन तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ही है, मतलब जो 100% ही आ सकते हैं। तो आप किसी भी क्वेश्चन को मत छोड़ना, ये वाला भी वेरी वेरी है। हाल ही में कहां से कहां तक दुनिया की सबसे लंबी रिवर क्रूज को लॉन्च किया जाएगा दोस्तों? बत्तीसवें क्वेश्चन का right answer, right answer is option A, Varanasi से असम तक। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री सुख्यास्य सहायता कोष लॉन्च किया है? तो तैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है, बी राइट आंसर, हिमाचल प्रदेश दोस्तों। अगला क्वेश्चन आता है चौंतीसवां, हाल ही में किस राज्य में भारतीय पुस्तकालय कांग्रेस का उद्घाटन किया गया है? तो चौंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? केरल हो जाएगा, यानी कि बी राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में भारत से कॉफी का निर्यात किस आ, कितने प्रतिशत बढ़कर 4 लाख टन हुआ है? तो पैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? 2%, ऑप्शन ए राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कारों के लिए सरकार ने कितने प्रवासी भारतीयों को नामित किया दोस्तों? छत्तीसवां क्वेश्चन।
तो राइट आंसर इज 27, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किसने एशियाई प्रशांत डाक संघ के महासचिव के रूप में कार्यभार संभाला है? तो सैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? डॉक्टर विनय प्रकाश सिंह, यानी कि सी राइट आंसर। इंपॉर्टेंट है दोस्तों क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में राष्ट्रपति मुर्मू ने कहा संविधान उद्यान का उद्घाटन किया? दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, most important, very very important. तो अड़तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर इज जयपुर में किया दोस्तों, बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में देश में बेरोजगारी दर दिसंबर में बढ़कर कितने प्रतिशत पहुंच गई है? तो 39 का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन है 8.3 प्रतिशत। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री आवासीय भू अधिकार योजना शुरू की है? तो चालीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों right answer is B, Madhya Pradesh, ये आपको याद रखना है। इकतालीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में भारत पे ने सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो इकतालीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर नलीन नेगी को, तो सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किसे ओडाकुजल पुरस्कार 2022 के लिए चुना गया है? दोस्तों बयालीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? तो अंबिका सुथन मंगड़, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 43 है, कौन हिमाचल विधानसभा के अगले स्पीकर होंगे? 43 का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? कुलदीप सिंह पठानिया, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में जेसन मू को किस बैंक ने सीईओ के रूप में नियुक्त किया है? तो 44 का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बैंक ऑफ सिंगापुर ने, तो सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में छियालीसवें अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेले का थीम देश कौन सा बना है? तो पैंतालीसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? Right answer is C Spain. अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में भारत और किस देश ने नई दिल्ली में छत्तीसवीं सामरिक वार्ता आयोजित की है? तो छत्तीसवीं सामरिक वार्ता आयोजित की है दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन हो जाएगा सी फ्रांस। अगला क्वेश्चन आता है सैंतालीसवां, हाल ही में किस रेलवे स्टेशन को फसाई द्वारा पांच स्टार रेटिंग प्रमाण के साथ ईट राइट स्टेशन से सम्मानित किया गया? तो सैंतालीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा वाराणसी कैंट रेलवे स्टेशन, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सैंतालीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। अगला क्वेश्चन है, भारत के 79वें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो अड़तालीसवां क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों आ, प्रे, प्रणेश एम, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन सी आपको याद रखना है, प्रणेश एम होगा। अगला क्वेश्चन है, gem and jewellery domestic council ने किसे चेयरमैन चुना? तो राइट आंसर क्या रहेगा?
संयम मेहरा को, यानी कि right answer is option A आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहली बार कहां पर formula E world championship race की मेजबानी करेगा? पचासवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों हैदराबाद, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा। तो देखिए फिर से मैं बता दूं आपको, सबसे पहले दोस्तों टेस्ट का क्वेश्चन का आंसर बताएगा, इसी वीडियो का एक क्वेश्चन है और क्वेश्चन है हाल ही में परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, मैंने अभी कवर कराया था। और ये वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों प्लीज़ एक छोटा सा कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, वीडियो को लाइक करिए और शेयर तो जरूर करिएगा अपने सभी ग्रुप में दोस्तों को, क्योंकि ये पहली वीक की Current Affairs है, नेक्स्ट वीक की Current Affairs भी आएगी, फिर मंथली Current Affairs भी आएगी दोस्तों। मतलब जबरदस्त तरीके से सारी, अ, वीडियोस जो है ना अगर आप देख लेते हैं तो तैयारी हो जाएगी। डेली Current Affairs भी आती है, है ना। और मैंने प्लेलिस्ट जो बनाई है दोस्तों, आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हर एक प्लेलिस्ट का लिंक है और वहां से आप लोगों को हर एक, अ, PDF का भी लिंक मिल जाएगा। PDF दोस्तों 6000 वाली, 7000 वाली, सारे, अ, PDF के लिंक मिल जाएंगे। और ये बहुत ही ज़बरदस्त PDF है, केवल वन फिफ्टी रुपीज़ की, आप इसको परचेज कर सकते हैं दोस्तों। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारी वेबसाइट पे और व्हाट्सअप नंबर पे मिल जाएगा। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।